Press the bell icon on the YouTube app and never miss another update.
नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं round World news. बता दें कि Akshay Kumar की अगली फिल्म हाउसफुल चार का trailer रिलीज हो गया है। इस फिल्म में अक्षय बिल्कुल अलग अंदाज में नजर आ रहे हैं। दर्शकों ने अक्षय के इस trailer को खूब पसंद भी किया है। फिल्म में अक्षय के किरदार को खूब सराहा जा रहा है। फिल्म के साथ एक विवाद भी खड़ा हो गया है। बता दें कि बता दें कि फिल्म के प्रोडक्शन बैनर नाडियाडवाला ग्रैंडसन ने डायरेक्टर साजिद खान को क्रेडिट देने से इनकार कर दिया है। तीन महिलाओं द्वारा यौन उत्पीड़न का आरोप लगाने के बाद साजिद खान ने पिछले साल अक्टूबर में खुद को फिल्म से अलग कर लिया था। इस फिल्म को फरहाद सामजी ने पूरा करवाया है। अक्षय ने फिल्म के trailer launch पर कहा, फिल्म का 60% डायरेक्शन साजिद खान ने किया था। स्टूडियो साजिद खान को क्रेडिट नहीं देना चाहता था। बता दें कि Akshay Kumar ने कहा, मीटू मूवमेंट के बाद फिल्म और ज्यादा सुरक्षित जगह हो गई है। प्रत्येक प्रोडक्शन कंपनी जैसे साजिद नाडियाडवाला की कंपनी के सेट पर कुछ अधिकारी रहते हैं जो इस प्रकार के केस को संभालत हैं। इससे कुछ भी गलत नहीं हो सकता। वह शिकायत दर्ज करने के लिए हमेशा वहां मौजूद होते हैं। अब यहाँ बहुत सुरक्षा होती है। हम नहीं किसी से दुर्व्यवहार हो। बता दें कि अक्षय से भविष्य में साजिद खान के साथ काम करने पर पूछा गया तो उन्होंने कहा, खैर देखिए, अगर वह अपराध मुक्त हो जाते हैं, मुझे नहीं पता क्या होगा। अगर अपराध मुक्त होते हैं तो मैं पक्का उनके साथ काम करूंगा। बता दें कि सभी किरदारों को 600 साल पुराने राजा महारानी के किरदार में दिखाया गया है, जिन्होंने अपने प्यार को पाने के लिए दोबारा जन्म लिया है। फिल्म में Akshay Kumar के साथ Ritiesh deshmukh, Bobby Deol, राणा दग्गुबाती, चंकी पांडे, कृति सेनन, कृति खरबंदा और पूजा हेगड़े हैं। फिल्म में नवाजुद्दीन सिद्दीकी भी स्पेशल अपीयरेंस करने जा रहे हैं। बता दें कि डायरेक्टर फरहाद सामजी की ये फिल्म 26 अक्टूबर को रिलीज होगी। दोस्तों, इसके बारे में आपका क्या राय है वे कमेंट करके हमें बताएं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करें। इस चैनल के साथ बने रहे।